नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सावन सोमवार की वृत कथा कहने जा रही हूँ ये कथा सोमवार वृत में सुनने जाने वाली है तो चलो कथा शुरू करते हैं श्रावन सोमवार की कता के अनुसार अमरपूर नगर में एक धनी व्यापारी रहता था, दूर दूर तक उसका व्यापार फेला हुआ था, नगर में उस व्यापारी का सभी लोग मान-सम्मान करते थे, इतना सब कुछ होने पर भी वह व्यापारी अंतरमन से बहुत दुखी था क्योंकि उस व्यापारी का कोई पुत्र नहीं था। दिन रात उसे एकी चिंता सताती रहती थी उसकी मृत्यू के बाद उसके इतने बड़े व्यापार और धन समपत्री को कौन समभालेगा। फुत्र पाने की इच्छा से वह व्यापारी प्रती सोमवार भगवान शिप की व्रत पूजा किया करता था। सानकाल को व्यापारी शिप मंदिर में जाकर भगवान शिप के सामने घी का दीपक जलाया करता था। उस व्यापारी की भक्ती देखकर एक दिन पार्वती ने भगवान शिब से कहा, हे प्राणनात, ये व्यापारी आपका सच्चा भक्त है। कितने दिनों से यह सोमवार का व्रत और पूजा नियमित कर रहा है। भगवान, आप इस व्यापारी की मनोकामना अवश्य पूर्ण करें। भगवान शिब ने मुस्कराते हुए कहा, हे पारवती, इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ती होती है। प्राणी जैसा कर्म करते हैं, उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है। इसके बावजूद पार्वती जी नहीं माई, उन्होंने आग्रह करते हुए कहा, नहीं प्राणनात, आपको इस व्यापारी की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी, यहां आपका अनन्य भक्त है, प्रती सोमवार आपका विदिवत व्रत रखता है और पूजा अर्चना के ब लेकिन इसका पूत्र 16 वर्ष से अधिक जीवित नहीं रहेगा, उसी रात भगवान शिब ने स्वपन में उस व्यापारी को दर्शन देकर उसे पूत्र प्राप्ती का वर्दान दिया और उसके पूत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बताए, भगवान के वर्द व्यापारी के घर में खुशिया भर गई, बहुत धूमधाम से पोत्र जन्द का समारोह मनाया गया, व्यापारी को पोत्र जन्द की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पोत्र की अलपायू के रहस्य का पता था, ये रहस्य घर में किसी को नहीं मालूम था, विद्वान ब्राह्मनों ने उस पूत्र का नाम अमर रखा. जब अमर बारा वर्ष का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वारानसी भेजने का निश्चे हुआ. व्यापारी ने अमर के मामा दीचंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त करने के लिए वारानसी छोड़ाओ. अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया. रास्ते में जहां भी अमर और दीचंद रातरी विश्राम के लिए ठहते, बही अग्य करते और ब्राह्मनों को भुजन कराते थे. लंबी यात्रा के बाद अमर और दीचंद एक नगर में पहुँचे. उस नगर के राजा की कण्या के विवाह की खुशी में पूरे नगर को सजिया गया था. निश्चित समय पर बारा था गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे की एक आँख से काने होने की कारण बहुत चिंदित था. उसे इस बात का भाय सता रहा था कि राजा को इस बात का चलने पर कहीं वह विवाह से इंकार न कर दें। इससे उसकी बदनामी होगी। वर के पिता ने अमर को देखा तो उसके मस्तिष्क में एक विचार आया। उसने सोचा क्यू नए इस लड़के को दूलहा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दूं। विवाह के बाद इसको ध मिलने के लालच में वर की पिता की बात स्वीकार कर ली। आमर को दूलहे की वस्त्र पहनाकर राजकुमारी चंद्रिका से विवाह करा दिया गया। राजा ने बहुत सा धन देकर राजकुमारी को विदा किया। आमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओरनी पर लिख दिया। राजकुमारी चंद्रिका तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ था। मैं तो वारानसी में शिक्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ। अब तुम्हें जिस नवयुवक की पत्नी बनना पड़ेगा वो काना है। जब राजकुमा राजकुमारी ने अपनी ओरनी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया। राजा ने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया। उधर अमर अपने मामा दीपचन के साथ वारानसी पहुँच गया। अमर ने शिव के वर्दान के अनुसार शे नावस्था में ही अमर के प्राण पखेरू उड़ गए। सूर्योदे पर मामा अमर को मृत देख कर रोने पीटने लगा। आसपास के लोग भी एकत्र होकर दुख प्रकट करने लगे। भगवान शिव ने पार्वती जी के साथ अद्रश्य रूप में समीप जाकर अमर को देखा तो पार्वती जी से बोले, पार्वती, ये तो उसी व्यापारी का पुत्र है। मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था। इसकी आयू तो पूरी हो गई। पार्वती भगवान शिव से निवेदन किया, हे प्राननात। आप इस लड़की को जीवित करें। नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मृत्यू के कारण रो रोकर अपने प्रानों का त्याग कर देंगे। इस लड़की का पिता तो आपका परम भक्त है। वर्षों से सोमवार का व मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया। दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुंचे जहां अमर का विवा हुआ था। उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया। समीप से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयोजन देखा। राजा ने अमर को तु प्रक्षा के लिए राजा ने बहुत से सैनिकों को भी साथ भेजा। दीप चंद ने नगर में पहुँचते ही एक दूद को घर भेज कर अपने आगमन की सूचना भेजी। अपने बेटे अमर के जीवित वापस लोटने की सूचना से व्यापारी बहुत प्रसन हुआ। व्यापारी अपनी पतनी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा। अपने बेटे के विवाह का समाचार सुनकर पुत्र बदू राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। उसी रात भगवान शिब ने व्यापारी के स्वपन में आ पारी के घर में खुशिया लोट आए। बोलो शंकर भगवान की जै बोलो माता पार्वती की जै दोस्तों कमेंट बॉक्स में भगवान शिफ की जै अवश्य लिखें।